नमस्ते दोस्तों तो देखिए आज मैं कुछ अपने जो है किचन गार्डन से कुछ हार्वेस्टिंग करने आई हूँ यह टमेटोस के प्लांट है आप देख रहे हैं और यहां मैंने कुछ बिंडी भी लगाए है और देखिए बहुत सारे टमेटोस जो है बंचेज में जो है मैंने 8-10 प्लांट लगाए थे तो 2-3 जो है खराब हो गए और कुछ जो बचे थे इनमें बहुत ज्यादा जो है अच्छी फ्रूटिंग जो है इनमें चल रही है देखिए बहुत सारे हेल्दी टमेटोस जो है इनमें लगे हैं और कुछ-कुछ जो है अभी पक भी चुके है तो चलिए दोस्तों देखते हैं कहां कहां जो है इनमें जो है पके हुए फल है हम उन्हें जो है निकाल लेते हैं तो यहां आप देखिए यहां दो तीन टमेटोस जो है पके हैं वाव देखिए बहुत थी जो है हेल्दी टमेटोस है तो यहां तीन पके हैं आप देख सक तो यह मैं अभी तोड़ने वाली हूँ तो कितना अच्छा एक फीलिंग से दोस्तों खुद अपनी जो है बगीचे से छोटे से बगीचे से आप जब ऐसे हार्वेस्ट करते हैं तो टमेटोज को लेके यह मेरा पहला आप लोग भी चोटे चोटे पौधे आप लगा सकते हैं अभी इनका सीजन है तो मैं इनको भी तोड़ देती हूं और फूलों के साथ चोटे मोटे इस तरह से फलों को भी लगाए इससे हमारा जो है एक्सपीरियंस जो है बढ़ता रहेगा और यहां देख सकते हैं आप तो टमेटोस मुझे यहां मिल गए वाव और यहां भी एक देख सकते हैं यह पका है आप देख रहे होंगे यह ज्यादा बड़ा प्लांट नहीं है और उस दिन बारिश भी हुई थी तो बारिश की कारण भी सारे प्लांट जो है इधर उधर हो गये थे और मैंने इनको जो प्रमीन पर जो है यह लगे हैं और काफी बड़े बड़े टमेटोस मुझे मिले हैं मैं बहुत ज्यादा खुश हूं और इधर भी और एक दो तीन प्लांट है तो देखाना दोस्तो एकाद प्लांट लगा कर हम बहुत सारे जो है इन में से फल जो है हमें मिलते हैं यह देखे किस तरह का किस डिजाइन का यह टमेटो है और यहां आप देखे कितने बंचेज में अभी लगे हैं और इधर जो है यह रेडी नहीं है और और इधर भी नह पके हैं अभी बन रहे हैं और यहां सारे यह प्याज के साथ थे इनको भी मैं निकाल दूंगी कि अभी इनका टाइम नहीं है और देखी मेरा यह स्टिक भी जो है गिर गया तो इनको फिर से सपोर्ट की जरुरत पड़ेगी और आप देखें यहां बहुत सारे टमेटो लगे हैं तो लगभग मुझे दस टमेटो मुझे मिल गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस वाओ तो आज की मेरी हार्वेस्टिंग यही है माई दियो फ्रेंज अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आएं हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें यही कहते हुए आप लोगों से विदा लेती हूँ बाबाई दोस्तों